क्या आप भी अपना वजन कम करने की कोशिश में लगे हुए हैं? लेकिन ठंड के मौसम की फूड क्रेविंग आपको अपने गोल को अचीव करने से रोक रही है? और क्या हॉट चॉकलेट खाने का मन और गाजर के हलवे की खुशबू आपके वजन घटाने के लक्ष्य में बाधा बन रही है? अगर हाँ तो आप अकेले नहीं हैं। कई रिसर्चेस से पता चला है कि गर्मियों की तुलना में सर्दियों में हम अधिक खाना खाते हैं, क्योंकि सर्दियों में हमें बार बार भूख लगती है। लेकिन अच्छी बात यह है कि यही मौसम है कुछ ऐसे फल और सब्जियों का जो वजन घटाने में हमारी काफी मदद करते हैं। इतना ही नहीं, ये winter foods बहुत ज्यादा टेस्टी भी होते हैं, साथ ही इनमें कैलोरीज की मात्रा भी बहुत कम होती है। तो अगर आपने भी सर्दियों के इस मौसम में अपने पेट के चारों ओर जमे इन एक्स्ट्रा इंचेस को कम करने का टारगेट बनाया है तो फिक्र मत कीजिए, आपके सपोर्ट के लिए हम हैं ना। इसीलिए आज के इस वीडियो में हम आपको छह स्वादिष्ट winter weight loss foods के बारे में बताने वाले हैं। लेकिन उससे पहले प्लीज आप हमारे चैनल Weight Loss Guide को सब्सक्राइब करके बेल के बटन को जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि आप हमारे कोई भी वीडियो कभी भी मिस ना करें। सर्दियों के मौसम में वजन घटाने वाली पहली फूड आइटम है गाजर। सर्दियों के मौसम में इस रूट वेजिटेबल को भला हम कैसे भूल सकते हैं। 100 ग्राम गाजर में सिर्फ 41 कैलोरीज होती हैं। साथ ही ये winter सुपर फूड अच्छी अमाउंट में फाइबर और प्रोटीन से भरा होता है, जिसकी वजह से इसे ब्रेक डाउन करके पाचन करने में समय लगता है और हमारा पेट लंबे समय तक भरा रहता है। खास बात यह है कि इस कुदरती मीठी सब्जी में स्टार्च की मात्रा भी बहुत कम होती है। वजन कम करने के लिए आप गाजर को अपने सलाद में और सूप में शामिल कर सकते हैं या फिर आप इसका जूस बनाकर भी पी सकते हैं। अब आप कहेंगे कि फिर तो हम गाजर का हलवा भी खा सकते हैं। तो दोस्तों, आप हलवा ज़रूर खा सकते हैं, लेकिन हफ्ते में एक बार आधी कटोरी गाजर का हलवा ही आप खा सकते हैं, लेकिन उससे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि ड्राई फ्रूट, दूध और शक्कर मिलाने की वजह से गाजर के हलवे में बहुत ज़्यादा कैलोरीज होती हैं। तो इसे रोज़ खाना weight loss के फेवर में बिल्कुल नहीं है। सर्दियों में वजन घटाने वाला दूसरा फूड है गुआवा, यानी कि अमरूद। सर्दियों का ये फल शायद ही किसी को पसंद नहीं होगा। खट्टे मीठे और क्रंची अमरूद उन फलों में से एक है जिन्हें हम कितना भी खाएं कभी बोर नहीं होते हैं। सर्दियों में खासकर परिवार के साथ बैठकर अमरूद की स्लाइसेस काटकर ऊपर चाट मसाला डाल के बातें करते हुए खाने में जो सुकून है ना, वो शायद किसी और फल में शायद ही मिले। अगर आप भी मेरी तरह अमरूद खाने के फैन हैं तो आपको ये जानकर खुशी होगी कि अमरूद डाइटरी फाइबर से समृद्ध फल है, जो कि आपके पाचन तंत्र को बूस्ट करता है, साथ ही शरीर के मेटाबॉलिक रेट को भी बढ़ाता है। वहीं इसकी एक सर्विंग में सिर्फ 60 कैलोरीज होती हैं, जिस वजह से रोजाना अमरूद को अपनी diet में शामिल करने से वजन कम करने में आपको मदद मिलती है। पेट पर जमा फैट को गलाने में मदद करने वाला तीसरा खाना है डार्क चॉकलेट।
किसी ने क्या खूब कहा है ना, अगर किसी काम को हम टालने की कोशिश करते हैं तो कुदरत भी ऐसी परिस्थितियाँ पैदा कर देती है कि हमें उस काम को करना ही पड़ता है। वज़न घटाने के दौरान शक्कर से दूरी बनाने का काम भी कुछ वैसा ही है। आप अपने स्वीट टूथ की क्रेविंग को जितना रोकने की कोशिश करते हैं, वो उतना ही उभर कर आती है और आखिर में आप अपना कंट्रोल खो देते हैं और बहुत ज़्यादा मीठा खा लेते हैं। इसीलिए हमें अपनी स्वीट क्रेविंग्स को रोकना नहीं है, बल्कि ऐसे मीठे फूड्स को अपनी diet में शामिल करना है जो मीठे तो हों, लेकिन उनमें कैलोरीज कम हो, जिसमें पहला ऑप्शन है कुदरती मीठे फल और दूसरा डार्क चॉकलेट। आप अपने मीठे खाने की क्रेविंग को थोड़ा सा डार्क चॉकलेट खाकर संतुष्ट कर सकते हैं। मिल्क चॉकलेट के मुकाबले डार्क चॉकलेट में कैलोरीज तो कम होती हैं, साथ ही हमें इसकी एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज से भी फ़ायदा मिलता है। तो डार्क चॉकलेट को अपनी diet में शामिल कीजिए, लेकिन याद रखिए हफ़्ते में दो बार दो से तीन पीसेस से ज़्यादा आपको नहीं खाना है। सर्दियों में weight loss करने में मदद करने वाला चौथा लो कैलोरी फ़ूड है बीट रूट। वज़न घटाने में शरीर की मदद करने वाले फाइबर से लैस बीट रूट यानी चुकंदर से हमारे शरीर को कई अनोखे फ़ायदे मिलते हैं, जैसे कि बॉडी में ब्लड फ्लो बेहतर होना, ब्लड प्रेशर कंट्रोल में आना और एक्सरसाइज करते वक्त बॉडी का परफॉर्मेंस बेहतर होना। इसीलिए ही कई स्पोर्ट्स पर्सन्स अपनी ट्रेनिंग से थोड़ी देर पहले बीट रूट जूस पीना पसंद करते हैं। दोस्तों 100 ग्राम बीट रूट में सिर्फ़ 43 कैलोरीज, 0.2 ग्राम फैट और 10 ग्राम कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं। इस विंटर सुपर फ़ूड को आप वेजिटेबल सलाद और स्मूदी में शामिल कर सकते हैं। और मेरा फेवरेट सबसे अच्छा ऑप्शन आप गाजर और बीट रूट का जूस बनाकर भी पी सकते हैं। ये वज़न कम करने के साथ साथ आपकी बॉडी को डिटॉक्स भी करता है। नंबर फाइव है स्ट्रॉबेरीज। बच्चों से लेकर बड़ी उम्र वाले लोगों तक सबकी फेवरेट स्ट्रॉबेरीज ठंड के मौसम में खाना सभी लोग इतना पसंद करते हैं कि कई बार मार्केट में स्ट्रॉबेरीज लेने जाती हूँ तो मिलती ही नहीं है। फ्रूट वाले भैया बोलते हैं, सॉरी दीदी, आज स्ट्रॉबेरीज खत्म हो गई हैं। तो अगर आप भी उनमें से एक हैं जो सर्दियों में मार्केट जाते हैं और स्ट्रॉबेरीज लिए बिना घर नहीं आते हैं, तो कॉन्ग्रेचुलेशंस, आप अपना वज़न कम कर लेंगे, क्योंकि खट्टी मीठी स्ट्रॉबेरीज के एक कप में सिर्फ़ 49 कैलोरीज होती हैं। साथ ही ये फल विटामिन सी, फाइबर, कैल्शियम और मैग्नीशियम जैसे पोषक तत्वों से भरपूर होता है, जो कि वज़न कम करने में आपकी मदद करता है। एक और प्लस पॉइंट ये है कि स्ट्रॉबेरीज खाने से हमारी स्वीट टूथ क्रेविंग्स खत्म हो जाती है, जिसकी वजह से हम केक, बिस्किट और कोल्ड ड्रिंक्स जैसे मीठे खानों को खाने से बच जाते हैं। नंबर सिक्स है ओट्स। ठंड के मौसम में सुबह की ताज़ी हवा में एक कटोरी गरम वेजिटेबल ओट्स या ओटमील जैसे ब्रेकफास्ट ऑप्शंस का मुकाबला शायद ही कोई और ब्रेकफास्ट रेसिपी कर पाए।
ओट्स यानी दलिया न केवल स्वादिष्ट और बनाने में सुविधाजनक है, बल्कि कई पोषक तत्वों और फाइटोकेमिकल से भी भरा हुआ है। हाई फाइबर ओट्स लंबे समय तक आपके पेट को भरा हुआ रखते हैं और ठंड के मौसम में आलस की जगह काम करने की एनर्जी प्रोवाइड करता है। एक स्टडी के मुताबिक जो लोग नाश्ते में ओट्स खाते हैं, वो दोपहर के भोजन में एक तिहाई कम कैलोरीज का सेवन करते हैं और इससे भी वज़न कम करने का सीधा कनेक्शन है। अब आप पूछेंगे कि कौन से ओट्स खाएँ, तो मार्केट में रेडी टू कुक मिल रहे 10 से 20 रुपए वाले फ्लेवर्ड ओट्स की जगह हम आपको प्लेन ओट्स का पैकेट लेने की सलाह देंगे, क्योंकि फ्लेवर्ड ओट्स के मुकाबले प्लेन ओट्स में कैलोरीज तो कम होती ही हैं, साथ ही प्लेन ओट्स का पैकेट कीमत में भी काफी सस्ता होता है। वहीं इसमें एडेड बेनिफिट ये है कि इससे आप मसाला ओट्स, ओटमील ओट्स पराठे और वेजिटेबल ओट्स जैसे सभी वैरायटीज बना सकते हैं। आप ओट्स का बड़ा पैकेट बाजार से खरीद सकते हैं या फिर आपकी मदद के लिए हम ओट्स के लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे देंगे, आप उसे वहां से भी खरीद सकते हैं। तो दोस्तों, अब आप इन सिक्स सुपर फूड्स को अपनी diet में शामिल कीजिए और कैलोरीज की मात्रा बढ़ जाने की फिक्र किए बिना पेट भर खाइए और अपना वजन भी कम कर लीजिए। और जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ ही हमारे चैनल Weight Loss Guide को सब्सक्राइब करके बेल के बटन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। धन्यवाद।